हेलो फ्रेंड्स वेल्कम तो इस्टेडी फॉर सिविल सर्विसिस मद्द पर स्टेटिक जीगे की सीरीज कर रहे थे हम और उस सीरीज में हमारे 28 लेक्चेर है ठीक कल्चेर अब ही भी हमारा कंट्यूर चल रहा है और आज हम मर्स प्रेस के टॉम्स और उसके आगे की डिसकेश के लिए इस्टेडी फॉर सिविल सर्विस का यूटूब चैनल भी सब्सक्राइब कर सकते हैं आप हमारा टेलिग्राम ग्रूप भी जॉइन कर सकते हैं जो की सारे एक्जामनेशन से रिलेटेड आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन प्रवाइड करता रहेगा टाइम टू थी का फर्व करेंगे हम mane टॉबसिन मध्दजज इन मदवध देश से हमारा यह लक्रणा़ शुरू होगा ठीक तो मध्ध परेस के टॉम्स के बारे में के देखें तो सबसे पहले आपका आता है कौन सा टॉम्स ओफ रानील जश्मि बाई यह कहाँ लाइ करता है अपका listeners ongot फोली करटा है इस आपका तॉम्बाफ जल्कारी लाइ यह अपका जलकारी आ भी लाइक करता है थो करता है बुरहन पूर में ठिक उसके पाद आपका दौलत खान लो ती का कहां पे वो भी बुरहन पूर में ठिक रानियवञंती यहां पाइक का कहां पर मानदला में है लानिय गिरधारी भाइका आपका मांड़ ! नेक्स्ट है आपका होशंग शाह का मांडू में है ठीक तत्या तोपिक आपका कहाँ पर है शूपुरी में ठीक मारानी संख्या राजे सिंधिया का आपका शूपुरी में ही है कानहा पीर बुदान का आपका कहाँ है सावरा शूपुरी में ठीक उसके बद आपका कान्हा बाबा है यह जो मिस हो गया अंडर चला गया इसका है टॉम आफ आपका ग्वालियर में है मुहम्मद घौस का टॉम आपका ग्वालियर में है स्तानसेन का भी ग्वालियर में है बुम्ताज महल का टॉम आपका बुरहनपूर में देखने क्लिए मिलता है तात्या तोपे का आपका शिवपुरी में है महराजा संक्या राजे सिंधिया का आपका शिवपुरी में है ठिक कानहा पीर गुदान का आपका सावरा शिवपुरी में है कानहा बाबा का आपका है होशंगाबाद में जो किमिस होके मैंने बता दिया पिछली स्लाइड में आपको अब्दुल्ला शाह चंगेज का तॉम अपर कहा है धर में ठीक अब्दुल्ला बैजु बावरा का चंदेरी में है नवाब हसन सिद्गी का भौपाल में देखने के लिए मिलता है पेश्वा बाजी राओ का खारगोन में है रानी दुर्गावद अपका जवालपूर में है यह टॉम्स हमने डिसस किए नेक्स्ट हम देखेंगे के कल्चरल इंसीट्यूशन के बारे में टॉम हमारे हो गए और हम अब एंपी के कल्चरल इंस्टूशन के बारे में देखेंगे ठीक आईया सबसे पहले हम देखेंगे कि MP जो है वह वो दिन कर दिया है सबसे पहले आपका है MP कला परिशद इस्टेबिश्मेंट एर काउंस है 1952 और हेड़ ओफिस कहां पर इसका भोपाल में है ठीक नेक्स आपका है MP साहित परिशद सबस्टाइबं इसका उस्टाइब्लिश है उस्ताद अला उदime श्टाइब n blessings कीजिया ऑन नापका है हम्पेह अपर चाहित का है MP सिद्दी ऑंक म इस्टेबिलिश क्रूब है किया है ओ internology इक इसक थे टेमिंगे और फिर लिए ःपड़ा पर किरिए ठी is तक़ाने कि ओना पर कानीकि इनयत कर்क्षित ऑपनने गला मेंसेकिं Olum सब्सक्रू सबस्ट कई मुचे ऑपक्र लिकिति को यह इस खिलें उस्दॉज मिन 1969 में भिविवंटाइड़े में cuts slay इंप उर्दू अकेडमी 1976 में выпाल में एंप कालिदास की सट्रव masterpiece रेट एकडमी 1978 Mettiнут्यट में उज्शेइन्मOY इसके थिक उसके बाद उस्तार अलाा अचान थिंश कूश कर एकडमी 1979 में भोपाल में इस्टेबलिश की है भारत भाउन जो ह में बोपाल में स्टैब्लिश की गई घंप संस्क्रूह parked एपकी 1985 में में हैं फी तुलसी ऑकैडमी 1987 में आपकी बोपाल में स्टैब्लिश की कि एक आपको बच गई थी वो भोचपूरी इन्ड साहित की रre थी ऐ है रहत पूरी एंड पंजाब में पंजाब साहित academy है 2013 में भोपाल में establish की गई तो याद रखी कि अगर पूछ लिता है कि भोजपूरी एंड साहित पंजाबी साहित academy कहां establish की गई थी तो आपको बताना पड़ेगा भोपाल में establish की गई थी next हम आपके देखते हैं department directorate of culture MP के बारे में देखेंगे एंपी के डिपार्टमेंट है directorate culture का उसके बारे में देखेंगे तो MP government ने dedicated department set up किया है culture को के culture को dedicated तो किसलिए conserve करे protect करे और promote करे state की culture को और literature को ठीक किसलिए MP की culture literature को conserve करे protect करे और promote करे ठीक major activities इस department की कौन-कौन सी है सारे policy matter और policy formulation जो culture से related है उनसे deal करना ठीक next आपका है art and architecture का development ठीक art and literature का development करना conservation करना किसका आपका cultural traditions का आपका cultural traditions आपका conservation करना और Hindi language को promote करना आपको यह important है Hindi language का official government work and all other work related से के लिए promotion करना प्लस developmental work के लिए हिंदी का promotion करना ठीक writing publication and reprints इस आप सारे district गैजटर में आपका देखना कि किस language में आपकी जा रही राइटिंग्स पॉब्लिकेशन और डिपेंट्स और डिस्टिक गैजटर सखा financial assistance प्रोवाइड करना ठीक financial assistance और pension help प्रोवाइड करना किसे artist को literary persons को आपके help प्रोवाइड करना next आपका प्रोवाइड करना किसे selected artist को literary persons को ओनर करना इस्टेट गवर्मेंट के अवाड के अनुसार नेक्स्ट आपका क्या है क्या है कि प्रोवाइड करना किसका यूज हिंदी लैंगविज का यूज प्रोवाइड करना ठीक लुट करना अँज प्रोवाइड करना तकी इन मतलब का इस्टेट का जो culture है आर्ट है लिटरीचर है वह इंट्रेचर है तो क्या को देखा हम ने इस तीपार्ट्मेंट में MP eo department of department directorate of culture में देखा हमने इसका function है क्या केतने की culture को conserve करना protect करना promote करना state के culture में literature को भी ठीक all policy matter and policy information कल्चार से लेटेड या एक्ट करता है प्लस आपका development of art and architecture करता थीक conservation करता है cultural traditions का आपका फिर हिंदी language के use को official और government purpose के लिए promote करता है आपका फिर writing पब्लीकेशन देखता है आपके district गैज़ेटीर का जो गैज़ेट पब्लीकेशन होता है उसका financial assistance प्रवाइड करता है पेंचल हफ पर करता है आर्ट आर्टिस्ट को लीडरी परसंस को financial aid और motivation और encouragement प्रवाइड करता है एंजी उसको जो की culture सेंटर है , इनुट इन। रखोट है , सब्धानेकर का था उननें ृजिय में इनौइट कीया गया था , इनके प्रस्तुति के लिए एक platform प्रवाइड करता है, arts, cinema, literature, culture और आपका करकते हैं की dance and music के लिए आपका provide करता है platform, ठिक, house करता है, एक art gallery है, इसी के अंदर, एक open air amphi theater है, ठिक, auditorium है, एक museum है, travel and folk arts का, library है, poetry and music के लिए, तो क्या कहा है इसके अंदर में, auditorium है, ठिक, museum भी है इसके अंतर, travel and folk arts के लिए एक open air amphi theater है, art की gallery है, एक folk arts की library है, ठिक, music की library है, poetry की भी library है, design किया गया था famous art detective, charles korea दवारा इसको, charles, c-h-a-r-l-e-s, c-o-o-r-e-a, इन्होंने design किया था इसको, ठिक, और ठिक, यह आपकी import, इसकी six wings है, कौन-कौन सी है आपकी, सबसे पहले आपकी रूप आंकर, जो की museum of fine arts है, ठिक, next है आपका कौन सा, रागमंडल आरिपरेटरी है, और यह नीचरा है, वगर्थ आपका center of Indian poetry है, अनहाद आपका center of classical and folk music है, उसके बाद छवी है, आपका center of classical cinema है, निराला जो है वो, season pit है, आपकी निराला season pit, ठिक, तो भारत भाहन के बारे में फीट देखेंगे, तो multi art center है, ठिक, यह बहुत सी आर्ट परफॉर्म की जाती है, भोपाल में है, आपका, 1982 में inaugurate किया गया था, किसके दौरा PM इंदरा गांधी दौरा इनौरेट किया था, एक platform प्रवाइड करता है, किसका, art को, art literature को, theater को, cinema को, dance को, music को, ठिक, यहाँ पे एक amphitheater है, ठिक, एक in-house gallery है, open air amphitheater है, auditorium है, museum है, tribal and folk arts का library है, Indian poetry and music की, ठिक, famous किस ने design किया था, art tech ने, Charles Korea ने design किया था, इसे, six wing है, इसी कौन कौन सी, भारत भवन की, रुपांकर, museum है, fine arts का, राग मंडल, रेपर्टरी है, वगर्थ, आपका, cinema, center of Indian poetry है, अनहद, a center of classical and folk music है, छवी, a center of classical cinema and निराला सीजन पीड, यह आपक हमने देखा, भारत भवन के बारे, next है आपका, रवेंद्र भवन, रवेंद्र भवन, जो है आपका, यह भारत भवन के बगल में है, next to भारत भवने, second most important cultural institution है, भोपाल की, theater है, auditorium है, भोपाल में, और space provide करता है, art और culture के expression के लिए, city में, ठीक, functions यहाँ पर organize होते है, under administrative control of directorate of culture, मदप्देश के under में, organize होते है, various cultural activities भी यहाँ पर organize की जाती है, ठीक, यह important है आपका, और seating कमेश्टियां की 728 है, दो hall है इसके अंदर, अंतरंग और बही रंग, अंतरंग की 78 side seat है, sorry, 728 seat है, अंतरंग में है, और आपकी बही रंग में 5000 seat audience बैढ़ सकती है, तो क्या क theater है, auditorium है, इसके अंदर, spirit provide करता है, आपका, art and culture के expression के लिए administrative control है, directorate of culture के अंडर में, ठीक, आपके मदप्रेश के directorate of culture के अधीन है, आपका, various cultural activities यहाँ पर perform की जाती है, air condition है, open air theater भी यहाँ पर पाया जाता है, 728 capacity का अंतरंग और 560 capacity का बही रंग, next है आपका, उस्ताद अलाओदीन खान, music and art academy आपका, यह भोपाल में लाई करता है, ठीक, 1912 में establish किया गया है, ठीक, function करता है, MP, art and council के अंडर में, ठीक, 9 function अंडर MP, art and council के अंडर में, ठीक, फिर क्या है आपका, establishment कि समय, इसका नाम था मदप्रेश कला परिश्यद, ठीक, आप जब establish किया गया इसे, तो इसका नाम था मदप्रेश कला परिश्यद, एम क्या है इस अकडमी का protect करना, preserve करना और develop करना किसको, Indian classical music को, dance को, drama को, तो यह important है, protect, preserve and develop करना किसे, Indian classical music, dance and drama को, पचास, पिछले 50 सालों में, अपने existence के कारण, इसने कई मतलब की, several artists को various art forms, मतलब support गया है, चक्रध dance center and धुरूपत center, यह इसी एक अंदर पे हैं, ठीक, और एक है कितने organize करती है, following programs, जो है, जैसे आपका हो गया, वादविनोत समारो आपका हो गया, ठीक, वादविनोत समारो, चक्रधर समारो हो गया, धुरूपत समारो हो गया, आमिर खान समारो हो गया, अलाउदीन खान सं सरकार ने इसको 1922 में establish किया था, ठीक, और यह MP Art and Council के अंडर में function करती है, पहले इसका नाम मदविनोत समारो हो गया, ठीक, पचास सालों में बहुत इसने important work किया है, ठीक, इसके अंदर चक्रधर dance center है, और धुरूपत center है, ठीक, और वाद विनोत समारो, ठीक, चक्रधर य इसको उजयन में establish किया गया है, ठीक, और आपका 1978 में establish किया गया था, Department of Culture में आता है, एम क्या है, memory, great discipline की alive करने की, मतलब कालिदास की memory alive रखने की, और multi-disciplinary institution है, जो की project करता है, अगर टोटल्टी और classical tradition थी, classical tradition प्लस कालिदास पर research उचास आपका करता है, facilities प्रोवाइड करता है, research and study, Sanskrit literature के लिए, और tradition के लिए, प्लस आपका महा कभी कालिदास पर research continuously करता रहता है, तो क्या कर देखा है, इसके बारे में कालिदास academy के बारे में, आपका क्या करते हैं, उजयन में established किया गया है, 1978 में कालिदास जी के memory में established किया गया है, multi-disciplinarized institution है, study and research करती है, कालिदास के वर्ग पर, और other literary works पर, first festival inaugurate किया गया था, कालिदास festival, president of India, ट्राक्टर राच्वेंद, परसाद के अधीन किया गया था, ठीक, next आपका है, कला परिश्यत भोपाल में देखेंगे, उसके बारे में, यह 1952 में established किया गया था, organization जो की work कर दीए किसके लिए, academy for music है, dance, drama, fine art, और क्या करती है, खजुराहों festival को organize करती है, कौन से festival को organize करती है, मांडू festival को, भेदगाट festival को, और तांसेन festival को, कौन academy, कला परि करती है, कला परिश्यत भोपाल में, 1952 में established किया गया था, academy for music है, art, dance, drama, fine art, और कौन को से festival organize करती है, आपका करती है, मांडू festival organize करती है, ठीक, आपका, और खजुराहों festival organize करती है, भेदगाट festival organize करती है, तांसेन festival, और एक magazine publish करती है, कुसे काल वर्थ के नाम से, ठीक, तो इस्टैबलिश किया गया था, मतलब प्रेश गर्मेंट इसको patronage दिया, ठीक, किस लिए, इस्टैबलिश किया गया था, ताकि राइटर्स को और डेवलोप्मेंट, लिट्रेटर्स को patronage दे सके सरकार, council organize करती है, क्या, various function, किसके लिए, creativity promote करने के लिए, youth में, और उन्हें grants देती है, ताकि वो एक book publish करने में, और author, मतलब book publication में, उन्हें कोई problem ना है, initial zone के works है, उसके लिए, ठीक, तो क्या देखा हमने, साहित प्रोजिशन में, उनिस जोवन में, भौपाल में, इस्टैबलिश की गई थी, ठीक, patronage देती है, writers and development, developments of literature को, organize करती है, various function to promote creativity of youth, offer grants to budding authors for publication of their initial work, grants provide करती है, और council work करती है, किसलिए, culture को promote करने के, book के culture को promote करने के लिए, book clubs organize होते हैं, book clubs, और help दी जाती है, small magazines को create करने के लिए, plus reward किया जाता है, creative work के लिए, ठीक, ये वन्दब जो work, उनके creative work होते हैं, उनके लिए भी reward किया जाता है, national book fair में, participate करने का मौका भी दी जाता है, organize करती है, following program, जैसे कि आपका, केशो जहनती समारो हो गया, ठीक, औरचा में, निवार में, next, आप माकनलाल, चतोरवेदी, स्मृति, संबरो, खंडवा में, शीजन, अनुभाव, यात्र, प्रोग्राम, exchange of literary activities, ये सब और नाइस करवादी, फिर से देखेंगे, साहित प्रिश्ट के बारे में, उननी से चोगन में, भुपल में, इस्टेबलिश की की थी, पेट् करती है, following program, जैसे की, केशो, जैनती, समारो, और्छा, निवारी में, शुबद्र, कुमारी, चोहां, इस्मृति, समारो, जबलपुर में, पदमाकर, इस्मृति, समारो, सागर में, आपका, बालकृष्ण, सर्मा, इस्मृति, समारो, आपका, जसाजापुर में, माखनलाल, चतरवेदी, समित्री, समारो, आपका, खंडवा में, और, स्रीजन, अनुभहत, यात्रा, प्रोग्राम, आपका, जोगी, कल्चरल, एक्स्चेंज, के लिए, इसका भी, समारो, आपका, इस्टेबलिश करती है, ठीक, नेक्स्ट, आपका है, आदिवासी, लोगकला, परिश ट्राइबल आर्ट को, प्रिजर करना, और, डवलप करना, तो, यह इंपॉर्टन इसका फंक्शन है, एक्टिवटी, क्या-क्या, इसके अंदर होती है, इवेंट्स, और्गनाईज किया जाते है, ठीक, सर्वेज कंटेट किया जाते है, ठीक, अकैडमी, और, आदिवर्थ, और, ट्रैवल फोकार्ट, ठीक, यहाँ पर मेंशन है, आदिवर्थ, और, ट्रैवल फोकार्ट, रमायन कला, म्यूजियम, ओरचा में, लोकरंग, जागार, लोकरंग, फिर जगार, लोकोत्सव, नाच, नाच समरो, और, कबीर समरो, यह सब और्गनाईज कर वाथी, तो, क् अधिवर्थ है, जो कि ट्रैबल आट्स पर है, रमायन है, जो कि, रमायन कला म्यूजियम, ओरचा में, लोकरंग, जगार, और, लोकोत्सव, नाच समरो, और, कबीर समरो, यह सारे चीज़ें, और, इसका में एम है, उर्दू लिटरेचर को प्रमोट करना, और, अर्रेंज क करना, फाइनेशल है, पब्लिकेशन के, उर्दू बुक्स एंड लाइबरेरी के लिए, ठीक, उर्दू अकेडमी, 1976 में स्टैबलिश किया गया था, प्रमोट करना, उर्दू लिटरेचर को, प्लस क्या करते हैं, कि पब्लिकेशन जो ग्रांट प्रोवाइड करना, कि स्टैबलिश की गई थी, क्या इसका फंक्शन है, प्रिजर करना और प्रमोट करना संस्क्रित लेटरेचर को, नेक्स्ट आपका क्या है, माराथी साहित अकेडमी, यह भी इंपॉर्टन्ट है, आपका, 2010 में स्टैबलिश की गई थी, पर्मनेंट प्लेटफॉर्म है, एक्स प्लस क्या कैते हैं, इसका फंक्शन है, इसका फंक्शन है, स्टैट भुपाल में माराथी बिबल लेते हैं, अपने आर्ट अल्न कल्चर को, एक पर्मनेंट प्लेटफॉर्म पर एक्सप्रेस कर सकें आराम से, ठीक, यह होका, नेक्स आपका सिद्धी अकेडमी, यह इसका तो देखेंगे शिंधी एकाड़मी भौपाल में स्टेब्लिश की गई थी उनिश्व तिरासी में इसका फंक्शन है शिंधी लैंवज को प्रमोड करना सिंधी लिट्रेचर को प्रमोड करना प्लस मैंगजीन को इसकी एक प्रिशापती जिसका नाम है सिंधी प्रतिनी थी ठ 69 में भोपाल में established की गई थी तीक next आप काता है तुल्सि अक्यडमी next आप काता है ही तुल्सि अकडमी sorry कि यह फांड की गए थी 1987 में फांड की गई थी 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 भोपाल में compile करती है propagate करती है और publish पुल्सिदास के poate तुल्सिदास की जो works है उन्हें compile propagate और publish करती है seminar और सीम्पोजियम भी और इसके पडिश करती है मैगजीन पडिसका नाम है समाधान चित्रकूट और इसके बाद समाधान चित्रकूट में आपकी कमपा प्रपोगेट करती है और पडिश करती है पोईट वर्क पोईट वर्क जो है पोईटिक वर्क हैं आपके तुलसी दासे उनको सेमिनार और सिंपोजियम औरगनाईज करवाती है रिसर्च भी करती है प्लस मैगजीन पबिश करती है समाधान और चित्रकूट रिसर्च सेंटर इसने डेवलप कर रखता है प्लस आपका तुलसी समारो कंडक्ट करवाती है नेक्स्ट है आपका MP कल्चरल काउंसिल जो की 2003 में स्टेबलिश की गई थी ठीक वोपाल में स्टेबलिश की गई थी उस्ताद अलाउद्दीन खान अकेडमी मैहर में जो है आपकी इसके अंडर अकेडमिक जो है कौन-कौन से आती है इस उस्ताद अलाउदीन खाना कैडमी मैहर में कालिदास अकेडमी साहित अकेडमी MP कला परिशद MP आधिवासी लोक कला परिशद यह सब इसकेंडर में आते हैं कल्चरल काउंचल केड़ों 2003 में स्टेबलिश किया गया था भोपाल मेंस्टेबलिश किया किया थीक प्लस के कहते आपके जो Chairman हो, CM होते हों और आपके Vice Chairman जो होते हूं पोड़ Statehan कौन से academy included है युस्ताद अलाउदीन खान अकेडमी मैहर में जो की है कलिदास अकेडमी साहित्य अकेडमी MP कला परिशाद यह सब इसके अंडर में आती है ठीक अब कुछ MP के हम म्यूजियम के बारे हम देखेंगे जो की बहुत इंपॉर्टन आर्टिफेक्ट को स्टोर करती है जैसे कि आपकी पेंटिंग्स पॉर्टरी इस्टैचू होगी और चेनलेशन जो आग है हमारे जो आर्टिफेक्ट लगन है वो भी इन डिपेक्ट करती तो कौन कौन से म्यूजियाम के सब से पहले सांची में है रायसलेंं में उसके बास इनडिस्टिक में पड्लेय्फिक चंदेल पीरेड के रिमेंस पाई जाते हैं और बुद्धिधन और हिंदुज्यं से रिलेटेड चीजें पायाती है अपका आर्कि लोजिकल में जोगी खजुराहों में है चतरपूर डिस्टिक में यह यहां पर चंदेल पिरेट से डूरेट्ट आर्टिफेट्स पाया जातते हैं इस्टेट मुझेम है भोपाल में में necks अधिक अगेश Also इसको भो पाल में स्टेब्लीश किया गेथा अधारव साप्वरियम जनेललियम यहीं भोपाल में स्टेब्लीश किया गे था Central Museum में आपका गुजरी महल गौलियार 1909 में इस्टेबलिश किया गया है Central Archaeological Museum आपका कहाँ इस्टेबलिश किया गया है Indore में 1931 में इस्टेबलिश किया गया है Rani दुर्गावती Museum आपका जबलपूर में 1975 में तुलसी Museum आपका रामवन सतना में 1978 में और State Museum आपका कहाँ इस्टेबलिश किया गया है Dubhela Dubhela आपका है D-H-U-B-E-L-A यह 76 पूर में इस्टेबलिश किया गया है फिर से देखेंगे Archaeological Museum आपका सांची में इस्टेबलिश किया गया है जो की Raysian district में है चंडेल पीरिट के जो रिमेंस हैं और बुद्धिस्यम और हिंदुईस्यम से अलेटेड़ आर्टिफेक्ट यहां पर पाए जाते हैं नेक्स्ट आपका आर्के लॉजिकल म्यूजियम जो की खचुराहों में इस्टेबलिश किया गया है चंडेल पीरिट से रिलेटेड आपके आर्टिफेक्ट्स पाए जाते हैं यहां पर ठीक स्टेट मूजियम है नेक्स्ट आपका भॉबाल में 1887 में इस्टेबलिश किया गया था इंद्रा गांधी उसके बाद नैशनल मैन म्यूजियम आपका भॉबाल में पाए जाता है ठीक माधवराओ सापरे म्यूजियम आपका जनरलिजम का जो है वह भॉबाल में है Central Museum आपका कहां पर है गुजरी महल में आपका गुवालियर में 1990 पाये जाता है Central Museum आपका Central Archaeological Museum आपका इंदौर में 1931 में इस्टैबलिश किया गया था रानी दुर्कावती म्यूजयम आपका कहां पा जाता है जबलपूर में 1975 में तुल्सी मुजियम आपका रामवन सतना 1978 में इस्टेबलिश किया गया था कुछ डिस्टिक मुजियम के बारे में हम देखेंगे जो कि दिन्डोरी में आपका सबसे पहले लाइक करता है कौन सा है फॉजल रिमेंस यहां पर पाजाते हैं ठीक इंपोर्टन है आपका डिस्टिक मुजिय में मुजियम है डिस्टिक मुजियम है शाडॉल में आपका पाजाता है राजगर में पाजाता है देवास में पाजाता है मंदसौर में पाजाता है और ओश्यंगाबाद में आपके डिस्टिक मुजियम है अपका डिस्टिक मुजियम शाडॉल में है आपका डिस्टिक मु पहला ठ्रिवलं मैं आपको भ्षे जाता है ठीक नेिस्टी आपका दुष्टूरं मैनुस्क्रूप्ट मुजिएम वह भ७ॉप्द भी revers अदुय देल आपका षड्ड्ाति अबका च्यंद works kil burner में लिए उनिसोचोवण में आपका पाया जाता है तो यह सारे आपके इंपोर्टन फैक्स थे किसे म्यूजियम से रिलेटर है ठीक जानते ही आप आपका बेश नगर है जो की विधिश्या में पाया जाता है और गयाइसपूर है आपका ये विधिशा में पाया जाता है नेक्स्ट आपका दार्शपूर ये मंदसौर और आर्केलोजिकल फाइंडिंग्स ओफ यश्वर्मन ओफ मलवा पाई जाती है मंदसौर में पाई जाता है यहाँ पर है आपका और आर्केलोजिकल फाइंडिंग्स ओफ यश्वर्मन ओफ मलवा यहाँ पर पाई जाती है नेक्स्ट आपका आवरा जो कि मंदसौर में लाई करता है ठीक इंद्र नगर इंद्रागन आपका कहां पर है यह भी मंदसौर में है आपका ठीक कसर कसरवाड आपका जो है वो खारगोन में लाई करता है नवता टोली आपका भी खारगोन में लाई करता है ठीक महेश्वर है है यहापका वो भी खार्गोन में फित नगर है आपका यह कहां पर है खार्गोन में जहां सिराने बुद्धक है! डालो में पाया जाता है महिश्वर आर्केलोजिकल प्लेस जो है वो नवदा टोली आपका खारगोन में है टिक कसरवार्ड आपका खारगोन में है इंद्र इंद्रागन आपका यह भी मंद्य मंदसौर में है आवरा आपका मंदसौर में है दाशपूर आपका कहां पाया जाता है मं यहांपर पर कॉपर एज के रिमेंस विले हुएं ठीक आपके तामर कालजसे का जाता है नेस्ट आपका आदमगड जो कि खोशंगाबाद में लाइग करता है प्रिस्टो इस्टम्स पर जाती है और सबसे पहले आपका है यहांपर चीज़ें पाई जाती है मालवा रिजन में भी है ऐसे वरा महिर बर्थप्लेश वरा महिरी जो रहते उनका बर्थप्लेश ऐसे कंसिडर किया जाता है कि यही था कौन सा काय था नेक्स आपका है नागडा जो कि उजयन में है जुना एरवबास उजयन में लाई करता है तीन हजार साल पुराना है रिमेन एक्सकेवेटेड पाए गए है मतलब तीन हजार साल पुराने जो है वो अवशेर यहां पर पाए गए है उसकी बाद है चाडोल यह उजयन में लाई करता है दो हजार साल पुराना है ओल्ट टेंपिल यहां पर डिस्कवर किया गया है नेक्ट आपका पवाया जो की गौलिया रिजन में पाए जाता है टी उन्थार आपका पाए जाता है रिवा में पाए जाता है इरान जो है आपका सागर में पाए जाता है जटकार आपका खजुराहों में पाए जाता है जो की एक एंशेंट टेंपिल वहाँ पर दूला घाट आपका धर डिश्टिक में पएज़ता है यहां पर एविडेंस है ब्रॉन जेस के शिवलाजेशन का और आपका बाला घाट में अर्ड होने जो आखरी वाला है यह क्या करते हैं कि यह है आपका खला घाट छाल घाट है के और इंशेन रिमेंस पहा जाते हैं बुद्धिसम से रिलेटट फिर से देखेंगे कयाथा और कयाथा गाप अहां पहाँ जाता है यहां चालकुलितिक टाइप पीरिडिड की साइट है मालवा रिजन में पाई कहा जाती है और वरा अमेरिका बर्थ प्लेस भी इससे कहा जाता है जुना अर्बास आपका उज्यान हें 3,000 साल पुराने डीमेंस यहां पर पाये हैं टाडौल आपका उज्यान मिलाई करता है यहां पर 2000 साल पुरानी टेमपल पाई गई है वो पवाया आपका ड्यौली हैं करता है त्यमधार आपका अधिवार इसी इंपयरे करता है यह important है जतकारा आपका खच्राहों रिजन में लागी करता है जो कि ancient temple excavate की गई थी वहां से थिक दुल घाट आपका धर रिजन में पहाँ जाता है एवडेंस इसका ब्रॉण जेश्विलाजेशन में और नेक्स्ट है आपका कल घाट जो की धर रिजन पहाँ जाता है ancient remains है बुद्धिशम से रिलेटेड़ ancient remains यहाँ पहाँ जाते हैं तो इतने रिमेंज भी प्लाइंग है city planning एवडेंस मतलो वहाँ city planning की गई थी तो उसके भी evidence आपके पाए गए हैं ठीक नेक्स्ट आपका है बेस नगर बेस नगर चुकि विदीशा में लाई करता है ठीक इसे also known as भिलसा भिलसा भी के नाम से भी जाना जाता है बेस नगर एक historical city है जो की भोपाल के नियर लोकेटेड है bank किस नदी बैंक के लोगएड है बेस एंड बैत्वा नदी के बैंक पर लोकेटेड है आपकी चुकि सांची के पास में है sorry आपकी it was an important trade center ये important trade center है किसका मौर्यास का शुगनास का सातावानास का और गुपतास का किसका किसका फिर से देखेंगे मौर्यास सातावानास गुपताज और शुगनास फिर से देखेंगे और आपकी ट्रेट रूट प्रोवाइड करता था किसे मौर्यास को सुगुनास को सातावाहनास को और गुपतास को तो यह इंपोर्टन टिक प्रिंश अशोग जो थे कहते हैं अशोग जो दग्रेट जो थे उन्होंने गवर्णर वो सर किये थे किसके विदीशा के जब पहली और आपका कौन सा उसने डेटेट कियां किकसी हो कुलिकेट किर्शन को और इंस्क्रिप्शन कंश्य के बेस नगर इंस्क्रिप्शन के बारे में हमने देखा क्या है इसका इसका इस्ट्री क्या है है हेलिडोरस पिलर इंस्क्रिप्शन भी कहते हैं इसे क्या है हेलिडोरस पिलर इंस्क्रिप्शन भी कहा जाता है इसे यह important fact है आपका है हेलिडोरस पिलरस इंस्क्रिप्शन भी कहा लोकेटेड है ठीक आर्किलोजिकल इंपोर्टेंट साइट है अपोजिट है किसके महेश्वर के आपोजट में लाई करता है 1950 में डिसकवर की गई थी प्री हिस्टोरिक साइट है कॉपर एच की आपकी सिंपल कॉपर सब्सक्राइब लाई करता है अपोजट किसके महेश्वर के अपोजट है अपका चोटी काली सिंद के बैटे पे इससे पहले वाला का था सदन बैंक आप लोकेटेट था आपका नर्वदा का नर्वदा करता है किसकी बैंक पर चोटी काली सिंद चोटी काली सिंद है चोटी चोटी काली सिंद है और यहां पर क्या है आपका अर्लियस्ट नोन अग्रिकल्चर सेट्लमेंट और मालवा रिजन इस फ्लाउंड है कॉपर वेर्स पाजाते हैं कॉपर के बड़तों और स्टोन और ब्लेट की इंडर्श्ट्री देखने के लिए कायता में तो क्या देखा हमने वो जैन मिलाई करता है किस कहां पर छोटी काली सिंद नदी के बैंक पर चालको लेथिक यह साइट है यह ठीक इसे काय था कल्चर भी कहा जाता है ठीक कॉपर वेर्स पाए जाते हैं आप और ब्लेड इंडर्श्ट्री भी पाई जाती है ठीक तो यह दना हमने देखा नेस्ट आपका हमने देख रहा है नागडा जो कि उजयन मिलाई करता है ठीक यह आपका नागडा इंशेंट सिटी ह जो शयम्भल नदी पे इस्थित है आपकी फ्लेड का किस ने इसको सटब क्या था किंग जन मेजय ने किंग जन मेजय और पांडवा डायनेस्टी के उन्होंने क्या कहते है उन्हीं के समय में यह क्या कहते है कि ये city को established किया गया था और ये अपने कालिदास के जो वर्क्स हैं उसमें भी नागडा city का mention पाया जाता तो क्या देखा हमने इसके बारे में वो जैन में आपके लाई करती है सबसे पहली वाद चंबल नदी के किनारे पर है सेडल की ते जन मेजर किंग जो पांड़ों में और क संच्वरी बुद्धिस्ट इस्तूपा जो है है यहाँ पर पाए जाते हैं और वर्डेस्ट रूट है नॉट से साउठ इंडिया कर यह जाते हैं आपका क्या है इरान और जो की सागर डिष्टिक में लाई करता आपका चालकषन एजर्ट एज है आपका चालगणए एज यहां पर आपकार जाते हैं गुपता पीरेट के इंपोर्टन रिमेंस यहां पर पाए जाते हैं तो यहां पे हमारा यह आपिक खतम होता है अब नेक्स्ट टॉपिक में हम झिस्स करते हैं आवार्डश या वार्ड चालीए प्रिश करते हैं लिए थे इस ना में वह से प्रिश्टिशिए अं इन्टनने नेशनल और स्टेट लवल अवॉर्ड्स को लॉंच किया ठीक किसलिए ताकि और कर सके हमारे है जो आट्रिस्ट और लिट्रेरी परसन्स हैं उनको तकि जो उन्हें ने लगे गए हैं उसके लिए उन्हें और की अध्य जा सके existem मद्य भी ड्ररेकट 24 घ्रता कि अपने लेक्टर तक किया गया है मत्रदेश में कि ये वार्ड जो है आपना क्या क्या करते हैं कि इति मोटिवेट करने के लिए जाता है ठीक प्लस उनको कुछ उसके साथ scholarship भी प्रवाइड की जाती है और उनको जो रिस्पेक्ट प्रवाइड करने के लिए किया जाता है जो रिस्पेक्ट वो डिजर्व करते हैं साइटी में ठीक कहुंद ही छिए जसे कालिदास हो गया आपका तानसेन आवाड हो गया आपका लता मंगेशकर अवार्ड हो गया तुल्सी आवार्ड गया और एकबाल अवार्ड हो गया इस तरीके बहुत से अवार्ड आपके मत्परेस में डिस्ट्व्यूट की जाते हैं इन अडिशन डिस अवार्ड वैरियस फैलोशिप बहुत सी फैलोशिप भी दी जाती हैं जैसे की और अल्सो अवार्ड विज इंक्लूड अमरिता म्यूजिक के फिल्ड में दी जाती होगी इस्ताव अलाउदिन खान यह आपकी म्यूजिक के फिल्ड में दी जाती है यह आपका फैलोशिप फिर नेक्स्ट आपकी चक्रधर फैलोशिप चक्रधर यह आपकी किसके लिए दी जाती है आपकी फोकार्ट के लिए फोकार्ट क वोगति बोधि विल्टि में दिकिट्रकरति वर्मा क्लिए ते सेंट आब defend के बारे में मंदबद्दाश सेटब का कई ततर्य तक जो कि होती है किसके लिए === प्रमोशन एंड डवलप्मेंट ऑफ लिट्रेचर के प्रमोशन एंड डवलप्मेंट के लिए जो कि आज तक कंटीनुश ने किया है तिल टाइम ठीक इस्टेट लेवर लेटरी परसंस को मद्रेश लेटरी परिशर जो है वो वेरियस अवार्ट कर दी है सम अब देखने जा गरेंरें इसमें सबसे पहले आपका आता है कौन से अवार्ड का आता है तो कवी रवर्ड से सबसे पहले फॉर् kalian किये था उनेस सूथ 56 좋아 comparative उізsm electric जीनियस ऑ new इन पोिट्र कटीन पो अउनके आवर्ड करने के लिए उनि को आवर्ड करने के कैने की ओनर विधिस शब्रकिसी भी इंडियन लेंगवज पोईट को यह आवार्ड देया साथता है वह वह कितने लाग को है लेंगोजेस के लिए दिया जाता है किसके किसके लिए देखेंगे हम पंजाबी कंणर बांगला हिंदी मराथी गुजराती लेंगे इन सारे जीजिए लिए जाता है फस्ट अवार्ड सबकर पहले किसको दिया गया था यह या लखना है बागी नहीं को पाल कृष्ण अडिक क किसके लिए कंणर पोईट के लिए दिया गया था फीट से देखेंगे इस अवार्ड के बारे में एक बार कभीर अवार्ड जो था आपका 1986-86 में इस्टेबलिश के गया था पोईटिक जीनियस को और करने के लिए जो कि इंडियन पोईट्री के पोईटिक जीनियस है उन्ह बांगला पंजाबी हिंदी मराथी गुजराती हो गई इसके लिए दिया जाता है पहला वार्ड कौन इसके श्री गोपाल कृष्ण अडिक ठीक नेक्स्ट आपका देखेंगे हैं कौन सा अवार्ड है तांसेन अवार्ड है यह बहुत इंपॉर्णन अवार्ड है आपका त दिया जाता है किसके लिए ग्रेडिव फो कंट्री फॉर्द ऐमार्ड होता है नको थे अनök करोは折्राड होताई यह बहुत कि करेंठEE अटीकर देया जाता है प्लस क्वद्द्रिएक एंका टैसरें एंदुस्तान हिंदुस्तानी क्लाजिक ने तांसेन समार हो में जो की पहला तांसे नवाड किसे दिया गया था उस्ताद बिसमिल्ला खान इतना याद रखी का पहले टॉनिस सो अस्टी में इस्टैब्लिश करे गया था इंडियन क्लासिकल म्यूजिक को प्रमोट और डेंड़ोप करने के लिए दिया जाता है दो लाख रुपए का आपका कैश अ माइब्रेट कौन कौन से फिल्ड में एककल मेजिक के फिल्ड में एकलासिक लिट मेश्ड कर चाम काğraf प्लासिकल डांस कर दिन टेटर एंड बीजय अर्ड इस्टेबलिश के गए ता Negro Cryptinh ट्रॉ उंनीस सो असं ऐसी में स्टेबलिश के गए था और किया एंड पे रिस्पेक्ट टैलेंस इंद फिल्ड आप म्यूजिक डांस थीटर फाइन आट्स प्राइज मनी कितना है इसका दो लाख रपर इसका प्राइज मनी है फर्स्ट टाइम किसी की दिया गया था पंडित मलीकारजुन मंसोर को और पंडित सीमा गुंडी श्रीमास आईयर को यह फर्स्ट टाइम दिया गया था फिर से देखेंगे कालिदास अवार्ड के बार में चार दिफरेंट तरीके के कालिदास अवार्ड है ठीक दियता गवर्मेंट अउमद परेश के फिल्ड में वर्प किया है प्लस आपका प्राइज मनी जो है वो दो लाक रुपय का होता है फर्स्ट टाइम किसी दिया गया था पंडित मलीकारजुन मंसोर को और पंडित सीमा गुंडिश श्रीमास एयर को पहले सबसे पहले दिया गया था ठीक आगे चलते हैं देखते फोक एंड ट्रीशनल आट्स को यह बहुत इंपरणेंट देखे आधीवासी फोक एंड ट्रीशनल आट्स को दिया जा और मतलब आउनर करने के लिए बना गया हुआ विदी ने स्पैन ऑफ त्री येर्स दो बार क्या करते हैं मतलब कि उभए ट्ट्रीश तर्न बार तन दि चैनल बटा दिया जाता है ठीक प्राइब करता है इंडिया का खिए कि प्रोट करता है ट्रैबल फोक और ट्रैबलट को प्रोट करने के लिए इंडिया जो है वह बहुत बड़ा एक ट्राइबल फिल्ड में अवार्ड है सबसे पहले इस अवार्ड नेम डॉक्टर किस के नाम पे सबसे पहले यह अवार्ड बना है इंडियान सेंट और फिलोसफर तुलसी राज जी के नाम पे बनाए गया जिन्हों ने राम चरित मानस का निर्मा इस वह था आदिवासी के फोक एंड ट्रेशनल आर्ट को यह क्या करते हैं कि रिस्पेक्ट प्रोवाइट करने के लिए आवाड दिया गया था फरस्ट टाइम गिर्जा प्रसाद और हेजी के सभी देवी को क्या कहते हैं 1923 चुराशी में दिया गया था और यह क्या कहते है कि आपका दिया जाता है किसको प्रमोट करने के लिए ट्रैवल फोक को और गर्ड़ेस्टेटम के लिए और को ऊणर करने म्यूजिक के फिल्ड मैं और singer कोई भी लेंग्वज को सकता है instrumental player भी हो सकता है music compare हो सकता है जिसे एवार्ड मिलेगा ठीक नहीं नहीं singer of any language instrumental player और music composer gets award turn button सबसे पहले singer को मिलता है music player को composer को sorry ऐसे आवार्ड दिया जाता है ठीक दो लाख रुपय cash दिया जाता है इस अवार्ड के अंदर आपका जो भी हो ठीक प्लस के करते हैं कि आपको certificate of appreciation दिया जाता है और generally आवार्ड जो होता है वो फो के करते हैं given around 4th December को दिया जाता है जो कि लता मंगेशकर का birthday है इंदौर शहर में आपका originate किया जाता है इंदौर सेकंड में उनका मना जाता है ठी तो इसे छोड़ी है फिर आगे चलते हैं वश्ण जिंगर हरी हरन उदित नरायन को भी दिया जाता है अनुमलिक को भी दिया जाता है ठीक तो यह हमने देखा लदा मंगेशकर एवार्ड के बारे में 1984-85 में स्टार्ट हुआ था ओनर करना किसे excellence field of light music में ठीक इंदौर में दिया जाता है सबसे इंदौर में दिया जाता है दो लाख रुपए cash money है हमने देखा और composer को दिया जा सकता है music के singer को भी दिया जा सकता है प्लस कहते हैं जो music director को भी दिया जा सकता है ठीक नेक्स्ट है आपको कौन सा आवार्ड इकबाल एकबाल अवार्ड कब लॉंच हु यह minorities related awards है वह बहुत important होते हैं और पूछे जाते हैं तो इकबाल अवार्ड 1986 से अटासी में आपका launch किया गया था और दू literature को बढ़ावा देने के लिए और फर्स टाइम दिया गया था अली सदर जाफरी को ठीक नेक्स आपको कौन सा अवार्ड है कुमार गंधर वावार् 93 में इसे launch किया गया था in order to encourage creativity among youths in the field of classical music मतलब की classical music के field में youths में creativity develop करने के लिए इस अवार्ड को launch किया गया था ठीक ठीक टू केटिक में दिया जाता है singing में and playing मतलब sing गाने में और बजाने में दोना में दिया जाता है ठीक आपका और क्या कहते हैं कि यंग आर्टिस को 25-45 साल है उन्हीं को मतलब की दिया जाता है और classical vocal instrumental जो होते हैं उनको मतलब opportunity देती है एक लाग पचीस जार का इसमें प्राइज मनी मिलता है आपको और क्या कहते हैं कि बहुत से लोगों को अभी तक दिया जा चुका है क्या कुमार गंदर वाट क्या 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 करता है यूद्स में creativity और क्या कहते हैं किसके फिल्ड में आपके classical music के फिल्ड में आपकी creativity आपकी enhance करता है एंकरेज करता है ठीक classical music के फिल्ड में आपकी और singing और playing दोनों के लिए दिया जाता है बीस से 45 साल के उमर के लोगों को जल्द जली प्रिफरेबल होता है यह वाटिक एज बिट्विन फट्वाइफ एन फट्टीफाइव ठीक एक लाग पचीज पचीज जार रुपय का आपका नगत पुरसकार दिया जाता है नेक्स्ट है आपका मैसली सरेंट गुप्त अवार्ड जो कि 1987-88 में लौंच किया गयाता है हिंदी पोईट्री के में दिया जाता है फर्स्ट ताम किसी किया था शम्शेर बहादूर शिंग को ठीक तो मैसली सरेंट गुपत आपको बहुत बड़े पोईट थ सब्सक्राइब करता हैा कि उनिके याद में अवर्ड दिया जाता है निकलो रिस्पेक्ट करने के लिए लिए ऑप कर करता है狗 रूकष पर्साई और फर्स्ट है आपको अब को सोरी सेट के लिए मेमुरी मेमोर्ज के लिए रेपार्टरी डायरी लिटर्वा first time, Harishankar Phrasai Ji को दिया गया था, यह अवर्ड, ठीक ये हो गया आपका next आपका है, शिखर अवर्ड, ठीक शिखर अवर्ड किसे दिया गया था, यह state level अवर्ड है 19801 एक्षि में launch किया गया था, और literature, music, theater and visual arts के field में दिया जाता है, state level award है 1881 में स्टैबलिश किया गया था आउट इंस्टेंडिक क्रियाटिवटी जो करते हैं लिट्रेचर में म्यूजिक थेटर एंड विज्वल आर्ट के फिल्ड में उन्हें यह वाड दिया जाता है शिखर संपान ठीक और यह म्यूजिक आर्ट्स टांस डर्मा ठीटर फोक के फि आर्ट एक सब्सक्राइबं आर्ट के यह सब्सक्राइब कर गदिया जाता है इस अब कि वहार्ट के वारे नहीं जो मैंने बताँ जूत मैंंस नव्शन्वेल टीकर फिल्ड के फिल्ड फिल्ड script writing field में and lyrics writing field में award यह दिया जाता है किसके इसमें field field, film, film direction के acting के script writing के and lyrics के writing के field में दिया जाता है आवाड और कहां दिया जाता है आपका? खंडवा अमध्य प्देश में organize किया जाता है जो festival मतलब आपका organization मतलब वह आपका collectivity जो है इसना से बारम किशुर कुम्रबारम, 1997 बठनमे में, film डारेक्शन के फिल्ड में, acting, script, writing के फिल्ड में, & lyrics writing के फिल्ड में ये वार्ड दिया जाता है, ठिक, 2,00,00 रुबे का अवार्ड करी करता है, plus खंडवा में दिया जाता है, ठिक, और किस को इसको दिया जा चुक है सलीम खां को दिलीब कुमार को रोमी जाफ़री को यगेश को बहुत लोगों को दिया जा चुकए ठिक नेक्स्ट आपका है देवई आहिल्या भाई आवार्ट जो की 1997 में दिया गया था सबसे पहले ठीक किसके लिए दिया जाता है female artist को only for excellence in tribal folk and traditional arts तो यह important है tribal folk and traditional arts के में क्या कहते हैं कि only female award को दिया जाता है only females को 2,00,00,00 का price मनी जाता है first woman के कौन थी पर पंडावनी singer जो थी अच्छे होते हैं उन्हें दिया जाता है plus first woman जो थी उन्चे ने दिया गया था वह तीचन भाई पंडवानी singing के लिए दिया गया था ठीक आपका next आपका महात्मा गांधी आवार्ड जो किसे कि लिए दिया जाता है माताव आवार्ड आपको मत्परेज सरकार देती है और उन organization को जो की outstanding work करते हैं गांधियन philosophy के फिली में गांधियन फिलासफि के फिल्ड में ऑन जो फिल्ड में जो ओर अच्छा वर्ण करते हैं उन्हें सेसे ओपनचानबे 96 में यह वार्ड किसको दिया गया था कस्तूर्बा गांधी ट्रेस्ट को दिया गया था सबसे पहले ठीक और यह अवार्ड के रिसीपियंट जो है वो दस लाग रुपए कैस प्राइज इनको मिलता है ठीक बिगेस्ट अवार्ड गवर्मेंट ऑफ मध्रडेश का इन टमस अव प्राइज मनी और इट वस गिवन टू दूधा टोली पब्लिक डवल्पेंट और्गनाजेशन यहां पर दिया गया था कोई इंपरेंट नहीं सबसे पहले आपको जिश्षक को दिया गया था वही इंपर्डट न तो यह बहुत इंपर्डेंट आवर्ड आपका पूजा सकता है उन और गवर्क करती हैं दस लाग रुपए कैस्प्राइज सबसे बड़ा गवर्मेंट कै एक्सिलेंस डेवलप करवाने के लिए मत्विदेश में और पूरे भारत में ठीक गाइडेंस और और गाइडेंस करता है किसे यंग जनरेशन को लिटरली अक्टिविटीज को प्रमोट करने के लिए ठीक इसके बनाए गया है साहित यकेडमी के अंदर इसे बनाये गया है और इसके अंदर बहुत से corresponding universities भी आती है अगर देखा जायتो कौन कौन से इनिवर्सिटीस है इसके अंदर नेराला सीजन पीट जो की बरकतुला उनिवर्सिटी भौपाल में आती है परिम चंद्र सीजन दुर्गावति युणिवस्टी जवलपूर केंदी नाना साहिव ने निदी युनिवस्टी पुपाल उसके इंद्र आती है अंकराचार पीट आपके ओम कारेश्वर केंद्र आती है तो फिर से देखेंगे इसके बारे में सीजन पीटी के बारे में इंपॉर्टेंट है यह इसका फर्पस क्या है इनेबलिंग और सुटेवल प्लैटफॉर्म प्रवाइड करना लिट्रेटरी परसन को ताकि उन्हें पार एक्सिलेंस तक डेवलप किया सके प्लस यंग जो है उन्हें गाइड करना ठीक जन जनरेशन को और लिट्रेटरी फवहश्टी भपाल के दिना ठीक नेश्ट है आपका प्रेमचन सीजन पीठ हमने देखा विकरम उज्टे उज्जयन के दिना आती आती है मुक्ति बोर्ट सीजन पीठ हमने देखा हरी सिंग गॉड इनिवस्टी सागर के दिना आती है सुबद्रकुमारी चोहान सीजन आपका अड़ल भीहाजी वाजपाई हिंदी उनिवर्सिटी बोपाल में आती है नेक्स्ट आपका आदिशंकरा पीट जो है कि ओमकारेशवर में प्रपोस्ट की गई है ठीक तो देखिए यहां पर आपका यह लेक्चर खताम होता है और इसी साथ आपका कल्चर भी पूरा य ठीक नेक्स्ट लेक्चर से हम मेटपेश की ट्राइव डिस्कस करेंगे तो धन्यवाद हैव गोड़ डेव